Hi everyone. आज हम एक किताब को ब्रीफली डिस्कस करेंगे और वो है George Ritzer की book The McDonaldization of the Society. इस बुक में McDonaldization के कॉन्सेप्ट को बहुत सारी इंटरेस्टिंग एग्जांपल्स के थ्रू बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है, जिनको पढ़कर आपको एहसास होगा कि Max Weber ने rationalised ऑर्गेनाइजेशनल मॉडल का जो कॉन्सेप्ट दिया था उसकी हमारी सोसाइटी में क्या एप्लीकेशन है और ये किस तरह हमारी ज़िंदगियों को एक इनविजिबल iron cage में बंद करता जा रहा है। और अगर आप ग्लोबलाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर, सोशियोलॉजी या कंज्यूमरिज्म वगैरह के स्टूडेंट हैं तो आपको ये बुक ज़रूर पढ़नी चाहिए। तो चलिए देखते हैं कि who is the author of this book. The McDonaldization of the Society is a book written by George Ritzer. He is an American sociologist and was born in 1940. He coined the word McDonaldization and he also gave the concepts of globalization of something as well as the globalization of nothing. McDonaldization का कॉन्सेप्ट Max Weber के rationalization के कॉन्सेप्ट से डिराइव किया गया है। Rationalization एक बहुत इम्पॉर्टेंट सोशोलॉजिकल टर्म है जिसका मतलब है कि ट्रेडिशनली जिन तरीक़ों से काम होता चला आ रहा था वो बहुत इलॉजिकल थे। प्रोसेस ज़्यादातर मैनुअल था और काम बहुत ही स्लो स्पीड से परफॉर्म होता था। इसलिए उन ट्रेडिशनल मेथड्स को रिप्लेस करके ऐसे लॉजिकल रूल्स इंट्रोड्यूस करवाए जाएं जिनकी कंसिस्टेंसी मेंटेन रखना और उनको मॉनिटर करना आसान हो ताकि ओवरऑल प्रोसेस को स्पीड अप किया जा सके। Rationalization के इसी कॉन्सेप्ट को पहले एक मशहूर fast food restaurant McDonald's ने अडॉप्ट किया और फिर McDonald's की तेज़ी से बढ़ती हुई प्रॉफिटेबिलिटी और नेटवर्किंग को देखकर बाकी बिजनेसेस और इंस्टीट्यूशंस ने भी इस मॉडल को फॉलो करना शुरू कर दिया। सोसाइटी में हर तरफ फैले rationalization के इसी iron cage को Ritzer अपनी जिस बुक में डिस्कस करता है उसका नाम है The McDonaldization of the Society.
इस किताब के शुरू में रिट्जर बताता है कि mcdonaldization का प्रोसेस भी उसी फाउंडेशन पर बेस करता है जो rationalization मॉडल ने दिया है कि हर काम लॉजिकल या rationalised तरीके से ज़्यादा बेहतर परफॉर्म किया जा सकता है। mcdonaldization के प्रोसेस में हर काम को मज़ीद छोटे छोटे कामों में सब डिवाइड कर दिया जाता है और फिर वो लॉजिकल रैशनल मेथड डिवाइस किया जाता है जो इंतहाई सिंप्लीफाइड होता है और जिससे वो छोटे छोटे काम बेहतरीन एफिशिएंसी से परफॉर्म हो सकें। फिर वो काम हमेशा उतनी ही एफिशिएंसी से, उतने ही टाइम में, उसी क्वालिटी के साथ, उसी कंट्रोल्ड मेथड के थ्रू परफॉर्म होते रहते हैं। इस तरह जब ये एक rationalised मेथड फॉर्मुलेट हो जाए तो फिर उस बड़े यानी मेन काम को परफॉर्म करने के जितने और तरीके हो सकते थे, मसलन मैनुअली परफॉर्म करना या किसी क्रिएटिव मेथड के थ्रू परफॉर्म करना, वो सब तरीके बिल्कुल रिजेक्ट कर दिए जाते हैं। यानी अब एम्प्लॉयज़ अपनी मर्ज़ी से उस प्रोसेस में कोई इनोवेशन नहीं ला सकते। इस कॉन्सेप्ट में Ritzer fast food chains की एग्जांपल देते हुए बताता है कि किस तरह rationalization ने लोगों की इकोनॉमिक और सोशल लाइफ को हर डायमेंशन में इफ़ेक्ट किया है। McDonalds के इस rationalization मॉडल को ना सिर्फ अमेरिका के fast food chains follow कर रहे हैं, बल्कि दुनिया भर में रिटेल इंडस्ट्री और दूसरे सोशल इंस्टीट्यूशंस इस मॉडल को फॉलो करके तेज़ी से अपना नेटवर्क फैला रहे हैं। इन सोशल इंस्टीट्यूशंस में education, work, health care, travel, leisure और डाइटिंग वगैरह शामिल हैं। rationalization मॉडल के कुछ बेनिफिट्स भी हैं, मसलन काम की एफिशिएंसी, कैलकुलेबिलिटी, प्रेडिक्टेबिलिटी और कंट्रोल में इजाफा हुआ है। वहीं इसके कुछ नेगेटिव इफ़ेक्ट्स भी हैं, मसलन एनवायरनमेंट और इकोलॉजिकल सिस्टम को इससे नुकसान पहुंचा है, इंसानों की जगह मशीनों ने ले ली है और क्वालिटी की बजाय लोगों का क्वांटिटी पे फोकस हो गया। फॉर एग्जांपल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को देखते हैं। टीचर्स के पास एक फ़िक्स्ड टाइम टेबल होता है कि कितने बजे से कितने बजे तक पढ़ाना है, चाहे कंटेंट सही से डिलीवर हो या ना हो, कोर्स कंटेंट्स क्या हैं, एग्ज़ाम्स कब लेने हैं, ये सब पहले से डिसाइडेड होता है। और आजकल आपने देखा होगा कि एग्ज़ाम्स में भी बबल शीट आ जाती है, जिसको टीचर की बजाय बबल स्कैनिंग सॉफ्टवेयर चेक कर लेता है। और इस सारे तालीमी प्रोसेस में टीचर्स या स्टूडेंट्स के पास इतनी गुंजाइश ही नहीं होती कि वो कोर्स कंटेंट्स, एग्ज़ाम पैटर्न या टाइम टेबल वगैरह में अपनी मर्ज़ी से कोई चेंजेस कर सकें। डाइट एंड न्यूट्रिशन में भी आपको एक स्पेसिफिक चार्ट दे दिया जाता है कि अगर आपका weight and height so and so हैं तो आप एक दिन में कितनी कैलोरीज कंज्यूम करेंगे और कितना बर्न आउट करेंगे तो आपका कितने दिनों में कितना वेट रिड्यूस हो जाएगा। ये सब डिटेल्स बॉडी मास इंडेक्स की कैलकुलेशंस पर डिपेंड करती हैं और इन सब में आपकी इंडिविजुअल नीड्स पर ध्यान नहीं दिया जाता। फिर रिट्जर mcdonaldization के चार डायमेंशंस को डिस्कस करता है, जो दर हकीकत rationalization के ही डायमेंशंस हैं, यानी एफिशिएंसी, कैलकुलेबिलिटी, प्रेडिक्टेबिलिटी और कंट्रोल। पहला डायमेंशन एफिशिएंसी है, यानी किसी भी काम को तेज़ तरीन मेथड से परफॉर्म करना, और वो मेथड भी ऑप्टिमल सॉल्यूशन होना चाहिए, यानी कम वक्त में सबसे कम कॉस्ट पर मैक्सिमम क्वालिटी की चीज़ प्रोड्यूस करना। इसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा और बचत तो बिजनेस की है, लेकिन एडवर्टाइज ऐसे किया जाता है जिससे लगे कि ये सब एफिशिएंसी कस्टमर के फ़ायदे के लिए है। मसलन पहले आप ग्रोसरी स्टोर पर जाते थे और दुकानदार को अपनी लिस्ट पकड़ा देते थे, वो आपके लिए चीज़ें निकाल निकाल कर लाता था। अब सुपर मार्केट्स में यही काम आपको खुद करना पड़ता है। Fast food restaurants में आप खुद अपने खाने पीने की ट्रे बना कर लाते हैं। ऑटोमेटिक पेट्रोल पंप पर आप खुद अपना फ्यूल टैंक भरते हैं। एटीएम से जाके आप खुद पैसे निकाल कर लाते हैं। और मज़े की बात यह है कि ये सब काम खुद करने के लिए कस्टमर को अलहदा से एक्स्ट्रा चार्जेस भी पे करने पड़ते हैं। उसका टाइम भी ज़्यादा स्पेंड होता है। हर काम करने के लिए उसे पहले प्रोसेस भी सीखना पड़ता है और बहुत से नंबर्स भी याद रखने पड़ते हैं, मसलन एटीएम कार्ड या क्रेडिट कार्ड के नंबर्स वगैरह। इसके बाद दूसरा डायमेंशन कैलकुलेबिलिटी है, जिसके मुताबिक क्वांटिटी को क्वालिटी पर प्रेफरेंस दी जाती है। फॉर एग्जांपल, McDonalds कम वक्त में लार्ज क्वांटिटी फूड प्रोड्यूस करके अपने कस्टमर्स पर ये इम्प्रेशन डालना चाहता है कि ये इस बात से बेहतर है कि आप बहुत सा टाइम इंतज़ार करें और बेहतरीन क्वालिटी का लेकिन बस थोड़ा सा फूड खाएं।
इसी डायमेंशन में स्टैंडर्डाइजेशन का एलिमेंट भी शामिल है, यानी हर काम, हर चीज़ को एक ख़ास मेजरमेंट पर किया जाएगा। एक किलो गोश्त से कितने कबाब बनेंगे, हर कबाब में फ़ैट्स का रेशो कितना होना चाहिए, बन और फ्राइज़ की थिकनेस क्या होनी चाहिए, हर बैग में कितने चिप्स डलेंगे, ये सब मेजरमेंट्स पहले से डिसाइडेड होती हैं। और इस सब मेजरेबिलिटी और स्टैंडर्डाइजेशन की वजह से प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन सिर्फ गेम ऑफ नंबर्स बनकर रह जाता है। इससे बिजनेस को तो बहुत फ़ायदा होता है, लेकिन फिर कस्टमर्स की इंडिविजुअल नीड्स और पर्सनलाइजेशन का कॉन्सेप्ट बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तीसरा डायमेंशन प्रेडिक्टेबिलिटी है, यानी कस्टमर को हमेशा पता होता है कि वो जो चीज़ ख़रीद रहा है या जो सर्विस अवेल करने जा रहा है उसके क्या फीचर्स होंगे, उसका जायका कैसा होगा और वो कितनी प्राइस में मिलेगी वगैरह। क्योंकि दुनिया में जहाँ भी वो प्रोडक्ट या सर्विस अवेलेबल है उसकी एक स्टैंडर्डाइज्ड क्वालिटी मेंटेन की जाती है। और आप बेशक अफ्रीका चले जाएं, लेकिन आपको मैकडोनल्ड का वहाँ भी वही जायका और सर्विस मिलेगी और कीमत भी वही होगी जो आप अपने मुल्क में पे करते थे। हत्ता कि एम्प्लॉयज़ का बिहेवियर भी वैसा ही होगा। फिर फोर्थ डायमेंशन कंट्रोल है, यानी फूड की प्रिपरेशन के सिलसिले में एम्प्लॉयज़ को ख़ास इंस्ट्रक्शंस जारी की जाती हैं और कोई भी एम्प्लॉय उनमें अपनी मर्ज़ी से इनोवेशन नहीं कर सकता। तमाम एम्प्लॉयज़ के लिए यूनिफॉर्म पहनना मस्ट है और सब कस्टमर्स से मुस्कुराते हुए ऑर्डर लेना होता है। इन इंस्ट्रक्शंस के ज़रिए एम्प्लॉयज़ को अंडर प्रेशर रखा जाता है कि अगर तुमने ज़्यादा चूं चरा की तो तुम्हारी जॉब को ऑटोमेटेड मशीनरी से रिप्लेस कर दिया जाएगा। मैकडोनल्ड कॉरपोरेशन हर फ्रेंचाइज को भी कंट्रोल एंड मॉनिटर कर रही होती है, जिसकी वजह से उन्हें उन्हीं सप्लायर्स से चिकन, बंस, पोटैटो वगैरह लेने होते हैं जो कॉरपोरेशन ने डिसाइड किया होते हैं। यहाँ तक कि टॉयलेट में कौन सा क्लीनर यूज़ होगा ये भी कॉरपोरेशन ही डिक्टेट करती है। इन फ्रेंचाइजेस का ज़्यादातर काम ऑटोमेटेड मशीनरी के थ्रू परफॉर्म होता है, जिससे मैकडोनल्ड कॉरपोरेशन को ना सिर्फ प्रोडक्शन प्रोसेस की यूनिफॉर्मिटी कंट्रोल करने में आसानी रहती है, बल्कि बहुत से मामलात में वो ह्यूमन इंटरेक्शन से भी बच जाते हैं।
इसी तरह कस्टमर्स को भी एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाता है। मसलन मेन्यू में लिमिटेड नंबर ऑफ आइटम्स डाले जाते हैं, मील सर्व करने का एक टोकन नंबर दिया जाता है, कस्टमर्स अपने खाने की ट्रे खुद उठा कर लेके जाते हैं और खाने के बाद टेबल भी खुद ही क्लियर करते हैं। कुर्सियाँ भी सख्त होती हैं ताकि ये ना हो कि कस्टमर्स कंफर्टेबल होके बस वहीं बैठ जाएं। फिर इसके अलावा भी McDonaldization के कुछ और डायमेंशंस हैं जिनको Ritzer इररेशनैलिटी ऑफ रैशनैलिटी या McDonaldization के डिसएडवांटेजेस के तौर पर डिस्कस करता है। फॉर एग्जांपल डीह्यूमनाइजेशन, एक ही टास्क को एक ही मेथड से रिपीटेडली परफॉर्म करते करते एम्प्लॉयज़ स्ट्रेस्ड आउट हो जाते हैं। इस सारे बिजनेस प्रोसेस में एम्प्लॉयज़ के अपने क्रिएटिव इनपुट की किसी को भी ज़रूरत नहीं होती। ऑटोमेशन की वजह से अब बहुत सी जॉब्स पर इंसानों की जगह मशीनों ने ले ली है और अगर आपको कोई ह्यूमन एम्प्लॉय सर्व कर भी रहा है तो भी कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जिस तरह मशीन के हर पुर्जे का अपना एक फंक्शन होता है, इसी तरह तमाम एम्प्लॉयज़ भी कॉरपोरेशन की तरफ से बाउंड होते हैं कि बस वो उतना ही फंक्शन परफॉर्म करें जितने की इंस्ट्रक्शंस उनको कॉरपोरेशन ने दी हैं। इस तरह वो भी कॉरपोरेशन के ताबे मशीन का बस एक पुर्जा ही बनकर रह जाते हैं। एम्प्लॉई को इस बात की भी प्रिसाइज डायरेक्शंस दी गई हैं कि उसने आपसे बात कैसे करनी है, क्या अल्फाज अदा करने हैं, कितना मुस्कुराना है और हर कस्टमर के साथ ऑन एवरेज कितना टाइम स्पेंड करना है। ये सब कुछ इतना रोबोटिक होता है कि ह्यूमन इंटरेक्शन को भी डीह्यूमनाइज कर देता है। यहाँ तक कि अपने फ़ायदे और प्रॉफिटेबिलिटी के लिए businesses internet profiles, bank accounts, mobile numbers या क्रेडिट कार्ड्स वगैरह से आपकी कुछ इंफॉर्मेशन गैदर कर लेते हैं और फिर आपको ऐसे इंटीमेट मैसेजेस भेजते हैं जैसे वो आपको हमेशा से जानते हों। कॉल करके आपको सलाम करेंगे, आपका नाम लेकर बात करेंगे और आप भी सोच में पड़ जाते हैं कि कहीं मैं उसको जानता तो नहीं हूँ। फिर इस रैशनल सिस्टम ने एक डिसएंचैंटमेंट क्रिएट कर दी है। अब हमें कुछ भी यूनिक, क्रिएटिव या डिफरेंट नहीं मिलता, ना ही हमें किसी सरप्राइज की उम्मीद होती है। हमें पहले से पता होता है कि हम जहां जा रहे हैं वहां एक्सपीरियंस कैसा होगा, एम्बियंस कैसा होगा, सर्विस कैसी मिलेगी और जो चीज़ हम ख़रीदेंगे या खाएंगे उसका टेस्ट या फीचर्स कैसे होंगे।
फिर हेल्थ हैजर्ड्स अलग हैं इस फास्ट फूड के। हाई कैलोरी, हाई शुगर और हाई फैट कंटेंट से बना हुआ ये फास्ट फूड दुनिया भर की यूथ को ओबेसिटी यानी मोटापे की तरफ ले जा रहा है। ओवरऑल इकोलॉजिकल सिस्टम पर भी इसके हैजर्डस इफ़ेक्ट्स हैं। मसलन एक जैसे फ्राइज़ बनाने के लिए एक जैसे साइज़ के पोटैटोज़ भी चाहिए और एक जैसे साइज़ के पोटैटोज़ की यील्ड हासिल करने के लिए केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिनसे लैंड अलग कंटामिनेट होती है। फिर इसके अलावा लार्ज क्वांटिटी में मीट हासिल करने के लिए जानवरों को भी हार्मोनल इंजेक्शन्स लगाए जाते हैं। इसके अलावा फास्ट फूड इंडस्ट्री एक लार्ज अमाउंट में ट्रैश प्रोड्यूस करती है, जिसको ठिकाने लगाने का उन्होंने कोई अब तक प्रॉपर सोल्यूशन नहीं सोचा। इसके अलावा ये रैशनल सिस्टम्स अक्सर नॉन एक्यूरेट होते हैं। आप ऑर्डर कुछ रिकॉर्ड करवाते हैं और जब ऑर्डर एंड पे प्लेस होता है तो उसमें कोई ना कोई एक आइटम ज़रूर गलत निकलती है, जिसकी वजह से कस्टमर का डबल टाइम वेस्ट हो जाता है। फिर डेस्क किलिंग एक और डायमेंशन है, यानी बिल्कुल ही लो स्किल्ड लेबर को बहुत ही मामूली और आसान काम करने के लिए इंतहाई कम कीमत पर हायर और ट्रेन किया जाता है और इसीलिए ये जॉब्स बहुत इजीली रिप्लेसेबल होती हैं। नेक्स्ट डायमेंशन कंज्यूमर वर्कर्स है, जिसको हम पहले भी थोड़ा बहुत डिस्कस कर चुके हैं, यानी कस्टमर्स को ही अनपेड वर्कर्स के तौर पर यूज़ किया जाता है। वो खुद अपने खाने की ट्रे उठाकर लाते हैं, अपना टेबल खुद साफ करके ट्रैश डस्टबिन में डाल कर आते हैं और उनको एहसास भी नहीं होता कि उनसे वो काम करवाया जा रहा है जो असूलन रेस्टोरेंट वालों को खुद करना चाहिए। यहाँ तक कि ड्राइव थ्रू सर्विस में तो कस्टमर अपना ट्रैश अपने साथ ही अपने घर ले जाता है। इसके अलावा रिट्जर इस rationalised सिस्टम के एलाइनेशन फीचर के बारे में बात करता है कि एम्प्लॉयज़ का अपने काम के साथ, दूसरे फेलो एम्प्लॉयज़ के साथ या कस्टमर्स के साथ कोई कनेक्शन, कोई रिलेशन नहीं होता। वो बस ऑटोमाइज्ड मशीनरी का एक पार्ट है जो रोज़ाना एक ही तरीके से सारा दिन काम करता रहता है। फिर रिट्जर ग्लोबलाइजेशन ऑफ समथिंग और ग्लोबलाइजेशन ऑफ नथिंग के कॉन्सेप्ट्स को थोड़ा बहुत टच करता है। समथिंग तो वो है जिसमें कुछ यूनिकनेस है, जिसको आप किसी कल्चर, किसी सोशल बैकग्राउंड के साथ एसोसिएट या आइडेंटिफाई कर सकते हैं। मसलन सिंध की अजरक।
और नथिंग वो है जिसका कोई वतन नहीं। वो हर सोसाइटी, हर कल्चर में होमोजीनियस फॉर्म में यानी यकसा सूरत में मिलती है। जैसे कि मैकडोनल्ड का बर्गर, आप किसी भी मुल्क चले जाएं जहां मैकडोनल्ड की फ्रेंचाइज होगी आपको एक जैसी सर्विस और प्रोडक्ट मिल जाएगी। तो रिट्जर कहता है कि इंटरनेट की वजह से समथिंग और नथिंग दोनों ही ग्लोबली अवेलेबल हैं। इसमें से समथिंग की प्राइस तो ज़्यादा है लेकिन साथ ही उसमें यूनिकनेस भी है, जबकि नथिंग की प्राइस तो कम है लेकिन उसमें कुछ यूनिक नहीं है। किताब के आखिर में रिट्जर कहता है कि रिसर्चर्स बताती हैं कि जनरल पब्लिक को मैकडोनल्डाइज्ड वर्ल्ड की इन इररेशनैलिटीज़ के बारे में अवेयरनेस नहीं है, और अगर किसी को समझ आ भी जाए तो भी कंज्यूमर्स कोई ख़ास रेजिस्टेंस शो करने के मूड में नहीं हैं। हालांकि रिट्जर के ख्याल में इस rationalised सिस्टम को ज़रूर अपोज करना चाहिए, वरना इसका iron cage और भी मजबूत होता चला जाएगा और हम सब इसमें ट्रैप होकर रह जाएंगे। तो ये तो थी George Ritzer की book The McDonaldization of the Society की एक ब्रीफ सी summary. अब जब आप कंप्लीट बुक पढ़ेंगे तो आपके लिए बहुत से कॉन्सेप्ट्स समझना आसान हो जाएगा, मसलन ब्यूरोक्रेसी, rationalization, डीह्यूमनाइजेशन और अलाइनेशन वगैरह। अगर आपके जहन में कोई सवाल हो या कोई पॉइंट मैंने मिस आउट कर दिया हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल एड्रेस भी मौजूद है तो आप मुझे डायरेक्ट ईमेल भी ड्रॉप कर सकते हैं। Goodbye for now.